सब गड़ो मोनिंग दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चेनल रिव्यू बाजार में दोस्तों सुपरिश्टार रितिक रोशन और टाइगर शॉफ की एक्शन थ्रिलर फिल्म वार जिसका की डारेक्शन किया है सिद्धार्थ आननने दोस्तों बता दे आपको कि दो अक्टूबर को रिलीज होने वाली इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन से बॉक्स आफिस पर काफी आउस्टेड निंग कमाई की थी और कई सारे रिकॉर्ड बना दिये थे जिस दिन दोस्तों इस फिल्म का ट्रेलर आया था उस दिन से ही इस फिल्म को लेकर इंडियन ओडियन्स के बीच में क्रेज देखने को मिला था बताये दोस्तों आपको की सुपर इस्टार रितिक रोशन और टाइगर शॉफ के बीच में हुए फाइटिंग सिंस को देखने के बाद ओडियंस ने जो तालिया बजाई थी उसी कारण से दोस्तों ये फिल्म आज अपने दूसरे हपते में भी बॉक्स आफिस पर काफी शानदार कमाई कर रही है जिहां दोस्तों आपको बता दे कि इस फिल्म ने जहां आपने दसवे दिन इंडियन बॉक्स आफिस पर कमाये थे 7 करोड 60 लाग रुपे महीं दोस्तों इस फिल्म ने अपने 11 वे दिन इंडियन बॉक्स आफिस पर कमाये 11 करोड 80 लाग रुपे जिससे की एक बात तो सावित हो चुकी है कि दोस्तों यहाँ पर रितिक रोशन और टाइगर शॉफ की इस फिल्म को इंडियन ओडियन्स द्वारा काफी प्यार मिल रहा है और दोस्तों यह फिल्म 2019 की और इंडियन हिस्ट्री की बेश्ट फिल्मों में शामिल होने वाली है बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म ने अपने 12 वे दिन यानि कि सेकेंड संडे को भी बॉक्स आफिस पर रिकोर्ड तोड कमाई की और कमाई 13 करोड 90 LAK रुपे मोज दोस्तों इस फिल्म ने अपने 13 वे दिन बॉक्स आफिस पर कमाई 5 करोड 80 LAK रुपे इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन था वो एंडियन नेर बॉक्स आफिस पर लगबग 588 करोड रुपे का हो चुका था और ये फिल्म सुपरिश्टा शाहित कपूर की फिल्म कबीर सिंग के टोटल कलेक्शन की बराबरी कर चुकी थी अब बात किजा दोस्तों इस फिल्म के आज याने की 14 वे दिन के बॉक्स ओफिस कलेक्शन की तो दोस्तों आपको बताते चले कि इस फिल्म को आज भी बॉक्स ओफिस पर बॉर्णिंग में 12 से 15 परसेंट की ओक्यूपैंसी हासिल हुई है मैं दोस्तों इबनिंग में इस फिल्म की जो ओक्यूपैंसी है वो भी काफी शानदार दिखा रही है जिस कारण से दोस्तों ये फिल्म आज अपने 14 दिन बॉक्स ओफिस पर लगबग 5 करोड की कमाई कर सकती है इससे के साथ इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन है वो ओल और इंडिया से हो चुका होगा लगबग 283 करोड रुपे का जिसमें दोस्तों ये फिल्म हिंदी बॉक्स ओफिस पर लगबग 270 करोड के आकड़े के पास पहुच चुकी होगी दोस्तों बता दे चले कि जिस तरह की कमाई ये फिल्म आज बॉक्स ओफिस पर कर रही है उस हिसाब से दोस्तों ये फिल्म जल्द ही तीन सो करोड के आखड़ को भी पार कर देगी और हो सकता है दोस्तों की ये फिल्म सल्मान खान की फिल्म सुल्तान और कई सारी फिल्मों को पीछे करते हुए alien history की top 5 highest grosser फिल्मों में भी शामिल हो जाए बात की जाए इस फिल्म के worldwide collections की तो दोस्तों ये फिल्म अपने 13 दिनों तक worldwide box office पर 400 करोड का आखड़ा पार कर चुकी थी मुई दोस्तों ये फिल्म आज अपने 14 वे दिन भी worldwide box office पर लगबग 7 करोड की कमाई कर रही है और इस फिल्म का जो total collection है वो लगबग हो चुका होगा 407 करोड रुपे का इस तरह से दोस्तों लगबग 205 करोड के बजट से बनी ये फिल्म इडिन box office पर एक all time blockbuster फिल्म बन चुकी है और 2019 की सबसे ज़्यादा कमाई वाली फिल्म भी बन चुकी है तो दोस्तों आपको super star रिति ग्रोशन और tiger shop की बीच हुई fighting scenes में सबसे अच्छा scene कौन सा लगा आप हमें अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताईएगा और हमारे इस चैनल review बाजार को सबस्क्राइब करना बिल्कुल ना बुलिएगा क्योंकि दोस्तों हम यहाँ पर लाते हैं box office की सबसे latest update और सबसे सही collection दिन्यवाज जैहिं जैवाज